Quality SD HD तो दोस्तों मुसको प्राब्लम आया White Studio में मैंने वीडियो का अपलोड किया अपलोडिंग कम्पलीट होने के बाद यहां पर मुसको White Studio में एक नया चीज देखने को मिला Quality SD HD किसी किसी के मुवाइल में आपको SD किसी किसी वीडियो में होगा तो आपको ये option जरूर देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको मैं बताऊंगा आखिर इस problem का मतलब क्या है आखिर ये आ क्यों रहा है सब कुछ आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ जैसा कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ या फिर आप अपना फेस वीडियो बनाते हो वहाँ पर आप उसको इडिट करने के लिए काइन मास्टर या फिर जिस application को आप यह इस्तिमाल करते हैं तो वहाँ पर आप वीडियो को export करके जब आप YouTube पर डालते हैं तो यहाँ पर यह होता है कि आपकी वीडियो को वाइट इस्टूडियो रिसेर्च करता है फिर उसको पता चलता है कि आप कितने क्वालिटी वाला वीडियो बनाते हैं जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ मैं आ चुका हूँ काइन मास्टर में काइन मास्टर में मैं अपनी वीडियो को इडिट करता हूँ जैसा कि यहाँ पर मैं काइन मास्टर में हूँ उसके बाद आपको एक वीडियो के अंदर लेकर चलता हूँ यहाँ पर मैं आपको क्वालिटी दिखाता हूँ अगर आप और quality बढ़ाना चाहते हैं तो यहां पर आपको ऊपर वाला option जिसको बोलते हैं 1440 पी जो है आपको 1440 पी को चूज करना उसके बाद यहां पर जो छोटा सा option है आप इसको घटा बढ़ा सकते हैं अगर आप और एकदम फूल HD करना साकते हैं तो इस लाइन को आपको थोड़ा और खीश दिए जिससे कि आपका वीडियो और ज्यादा HD में हो जाएगा इस दिना करने के बाद आप इसपोर्ट करें इसपोर्ट करने के बाद जब आप पनी वीडियो को यूट्यूब पर अप्लोड कर देंगे जैसे अप्लोडिंग कंप्लीट होगा यहां पर आपको क्वालिटी SDHD का option आजागा मतलब यही है कि आपकी वीडियो कितने क्वालिटी का है यह अब वाइटी स्टूडियो आपको बताएगा